हलो एवरिवन, फिजिक्स एजुकेटर चेनल में आपका स्वागत है आज अपन साइकलोईड के जनरल पॉइंट पे कार्व का रेडियस ओफ करवेचर पता करेंगे साइकलोईड को विकिपीडिया ने इस तरह से डिफाइन किया है इन जोमेटरी, एस साइकलोईड इस तकर्व ट्रेस्ट पाइए पॉइंट ओन ए सरकल एज इट रोल्स अलोंग ए स्ट्रेट लाइन विद्धाउट स्लिपिंग यानि अगर एक सरकल स्ट्रेट लाइन के अलोंग प्योर रोलिंग कर रहा हो तो सरकल की पेरिफेरी पर लोकेटेड पॉइंट साइकलोईडल पाथ में मूँग करेगा जैसे यहाँ पर देखिए सरकल स्ट्रेट लाइन के अलोंग प्योर रोलिंग कर रहा है और circle के उपर located point cycloidal path यानि इस blue path के along move कर रहा है तो next अपन cycloidal path का parametric equation पता करेंगे यहाँ पर मैंने capital R radius का एक circle लिया है circle की circumference पर एक fixed point P ले लेते हैं माल लेते हैं यह circle T equal to zero पर pure rolling करना start करता है इसके center की velocity V ले लेता हूँ और इसकी angular velocity को omega से denote कर देता हूँ किसी general time T पर यह circle का नया position है जहाँ पर theta की value omega T के बराबर होगी अपन यह देखेंगे जब यह circle pure rolling करेगा तो circle की circumference पर जो fixed point अपनने लिया है वो इस cycloidal path के along move कर रहा होगा अपने को इसी cycloidal path का parametric equation पता करना है तो मैं general time T पर point P की location को x, y से denote कर देता हूँ P का x coordinate तो यह हो जाएगा और y coordinate यह होगा अब यहाँ पर देखें यह distance और यह distance equal होगे यह distance आपकी r theta के बराबर है तो यह distance भी r theta के बराबर होगे तो मैं यहाँ से यहाँ तक की distance को r theta से denote कर देता हूँ x की value पता करनी के लिए अपन P से सामने वाली side पे एक perpendicular drop कर देते हैं यह angle 90 degree है तो इस right angle triangle में अगर अपन देखें तो perpendicular की value तो हो जाएगी r sin theta और base की value होगी r cos theta तो यहाँ से यहाँ तक का length अपन यह लिख सकते हैं r sin theta और यहाँ से अपने को x मिल जाएगा x हो जाएगा r theta minus r sin theta इसको equation 1 बोल देता हूँ इसी तरह से अपन y coordinate पता करेंगे यह distance अपने को पता है r के बराबर है यह distance भी अपने को पता है r cos theta के बराबर है तो y coordinate यह हो जाएगा y is equal to r minus r cos theta इसको equation 2 बोल देता हूँ यह cycloid का equation parametric form में अपनने पता कर लिया है अब अपन किसी general point p पे कारू का radius of curvature पता करेंगे radius of curvature का expression यह होता है मैं radius of curvature को यहाँ पे row से denote कर देता हूँ radius of curvature row is equal to 1 plus dy over dx का square whole की power 3 by 2 divided by d2y over dx2 और इसका mode ले ले लेते हैं क्योंकि radius of curvature positive ही रहेगी अब अपने को dy by dx पता करना होगा और d2y over dx2 पता करना होगा उसके लिए मैं पहले equation 1 को differentiate कर देता हूँ तो इसको जब differentiate करेंगे तो अपने को यह मिलेगा dx is equal to r theta को differentiate किया तो d theta मिल गया minus r sin theta को differentiate किया तो cos theta d theta आ गया और इसको अपने यह लिख सकते हैं r d theta को तो मैं common ले लेता हूँ r d theta into 1 minus cos theta यह हो गया equation 3 similarly अपन equation 2 को differentiate करेंगे तो अपने को dy मिल जाएगा dy की value यह आ जाएगी dy is equal to r को differentiate किया तो 0 आ जाएगा cos theta को differentiate किया तो minus sin theta d theta मिलेगा तो minus minus plus हो जाएगा यह आ जाएगा अपने पास जिसको अपने इस तरह से लिख लेते हैं r d theta into sin theta यह equation 4 हो गया और अगर मैं 4 को 3 से divide करूँ तो अपने को dy by dx पता लग जाएगा dy by dx यह आएगा r d theta sin theta upon r d theta 1 minus cos theta जिसको अपने यह लिख सकते है sin theta upon 1 minus cos theta sin 2a sin 2a का expression यह होता है 2 sin a cos a इसी तरह से 1 minus cos 2a को अपन यह लिख सकते है 2 sin square a इन दोनों formula का use अपन यहाँ पे करेंगे उपर sin theta को तो मैं यह लिख सकता हूँ 2 sin theta by 2 cos theta by 2 और नीचे 1 minus cos theta को अपन यह लिख देते हैं 2 sin square theta by 2 तो अपने पास यह बच जाएगा 2 से 2 cancel हो जाएगा sin theta by 2 से 1 sin theta by 2 cancel हो जाएगा उपर cos theta by 2 रह गया और नीचे sin theta by 2 बचेगा इसको अपन लिख सकते हैं cot theta by 2 तो इस तरह से अपने को पहला derivative मिल गया है dy by dx आगया cot theta by 2 के बराबर अब अपन second derivative पता करते हैं इसके लिए मैं इस equation को x के respect में differentiate कर देता हूँ तो left hand side में तो अपने पास यह जाएगा d2y over dx2 right hand side को भी x के respect में differentiate करेंगे यहाँ पे function code theta by 2 है जो theta का function है तो अपन chain rule apply कर लेते हैं पहले इसको theta के respect में differentiate करेंगे और फिर theta को x के respect में code theta by 2 इसका differentiation हो जाएगा minus cos x square theta by 2 और theta by 2 को differentiate किया theta के respect में तो 1 by 2 आ जाएगा d theta by dx की value अपन equation 3 से पता कर सकते हैं equation 3 से देखिए d theta by dx d theta by dx यह आ जाएगा 1 upon r into 1 minus cos theta तो d theta by dx की value अपन नीचे ले चलेंगे यह value अपन यहाँ पर रख देते हैं 1 upon r into 1 minus cos theta अब देखिए इसको अपन यह लिख सकते हैं minus 1 upon cos x square theta by 2 को नीचे ले जाएगे तो यह sin square theta by 2 हो जाएगा तो नीचे यह है 2 sin square theta by 2 और यहाँ पर मैं 1 minus cos theta को भी लिख देता हूँ 2 sin square theta by 2 तो अपने पास d2y over dx2 की value आजाएगी minus 1 upon 4 r sin to the power 4 theta by 2 तो अपने first derivative और second derivative दोनों की value अपनने पता कर ली है अब अपन इन दोनों की value radius of curvature के expression में put कर देते हैं radius of curvature यह हो जाएगा mod 1 plus dy by dx की जगे code theta by 2 put करूँगा तो यहाँ पर आजाएगा code square theta by 2 whole की power 3 by 2 और नीचे अपन रख देते हैं d2y over dx2 की value जो है minus 1 upon 4r sin to the power 4 theta by 2 अब numerator में 1 plus code square theta by 2 हो जाएगा cosec square theta by 2 तो numerator में तो लिख देता हूँ cosec square theta by 2 की power 3 by 2 denominator में जो term है वो है 1 upon 4r sin to the power 4 theta by 2 तो यहाँ पर यह तर्म आपकी उपर चली जाएगी minus को मैं हटा देता हूँ क्योंकि mode sign अपन ले रहे हैं तो यह आजाएगा 4r sin to the power 4 theta by 2 और यहाँ पर देखी अपने पास यह आजाएगा 4r cosec cube theta by 2 into sin to the power 4 theta by 2 cosec theta by 2 को अपन यह लिख सकते हैं 1 upon sin theta by 2 तो अपने पास यह आएगा 4r sin to the power 4 theta by 2 upon sin cube theta by 2 तो अपने पास radius of curvature का expression यह आजाएगा rho is equal to 4r sin theta by 2 यह radius of curvature हो जाएगी यहाँ पर theta की value omega t के बराबर है फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर अपन ने cycloid का radius of curvature formula method से calculate किया है next video में अपन radius of curvature को physical method से भी calculate करेंगे मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो please like, share and subscribe झा-ब।